जय माता दी दोस्तों, आप सभी को चैत्र नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी की रिक्वेस्ट पर मैं लेकर आई हूँ माता रानी की बहुत ही सरल पूजा विधि। इसमें आपको कोई कलश की स्थापना नहीं करनी है, ना ही अखंड जोत जलाना है और ना ही आपको जवारे बोने हैं। बहुत ही सरल पूजा विधि मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो पूरे 9 दिन तक आप ऐसे ही पूजा कर सकते हैं। तो चलिए हमारी इस वीडियो को शुरू करें। सर्वप्रथम तो आपको चैत्र नवरात्रि के प्रथम दिन यानी कि माता शैलपुत्री का दिन जो होता है उस दिन आपको बिल्कुल स्वच्छ कपड़े पहन के नहा धो के तैयार हो जाना है। जहाँ पर आप पूजा करने वाले हैं वहाँ पर अच्छे तरीके से आप सफाई कर लें, गंदगी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। चौक पूर कर पटा बिछा लें, लाल पीला हरा कोई भी आप वस्त्र बिछा सकते हैं। वैसे तो माता रानी को लाल बहुत प्रिय होते हैं, तो आपकी इच्छा है आप लाल पीला कुछ भी बिछा सकते हैं। इसके बाद आपको माता की फ़ोटो, जो भी आप विग्रह हो या फ़ोटो हो, उनको आप स्थापित कर लीजिए, उन पर आप पुष्प की माला अर्पित कर दीजिए। जब भी आप कोई भी फ़ोटो या विग्रह स्थापित करें तो नीचे थोड़े से अक्षत या फिर पुष्प का आसन जरूर दे दीजिएगा। इसके बाद सभी जगह पर हम गंगा जल से छिड़काव करेंगे। एक जगह माता रानी के राइट साइड पर हमने गणेश जी को हमने विराजमान कर दिया। चाहे आप छोटी से छोटी भी पूजा करें तो गणेश जी की तो पूजा हमें सर्वप्रथम करनी ही चाहिए, तभी आपकी जो पूजा है वो स्वीकार की जाती है और वो आपको लाभ देती है पूजा। तो देखिए हंस तो आप दीपक को जला लिया है तो गणेश जी की पूजा कर लीजिए। आप तिलक लगाकर उनकी पूजा करने के बाद आप दीपक की पूजा कर लीजिए। जो अग्निदेव होते हैं हमारी पूजा के साक्षी होते हैं, इसीलिए दीपक को जलाने के बाद ही पूजा शुरू की जाती है। अब जो हमारी फ़ोटो है और माता के जितने भी अस्त्र शस्त्र हैं, उनके हस्त कमल हैं, उनके सिंह हैं, सभी को हम टीका लगाएंगे। माता को चुनरी अर्पित कर दीजिएगा। अब हम सभी जगह पुष्प अर्पित करेंगे, तो जो भी आप पुष्प लेकर आए हो, लाल पीले आप नीले सफ़ेद जो भी पुष्प लेके आए हैं वो अर्पित कर दीजिए। वैसे तो माता को लाल पुष्प बहुत प्रिय होते हैं, तो गुड़हल के अगर आपको पुष्प मिल जाए तो वो आप अर्पित कर दीजिए। गुलाब की माला भी आप अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद हमने जो हमारे गणपति जी उनको जनेऊ का लावा अर्पित कर दिया है। माता रानी पर हम अक्षत अर्पित करेंगे, गणेश जी पर भी अक्षत अर्पित करेंगे। तो मेरे पास गुलाब की यहाँ पंखुड़ियाँ हैं, तो मैं श्रद्धा से पूरे भाव से माता के नामों बोलते हुए, नामों का उच्चारण करते हुए माता को एक एक पंखुड़ी अर्पित कर रही हूँ। जय माँ शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा, कुष्मांडा, स्कंद माता, कात्यायनी, कालरात्रि, महागौरी, सिद्धिदात्री, नमस्तस्यै नमस्तस्यै नमो नमः। माता के 9 स्वरूपों की पूजा होती है Navratri में। अगर आप बहुत बिजी हैं, आपके पास समय नहीं है, तो आप इस तरीके से छोटे रूप में भी पूजा कर सकते हैं। दीपक जलाकर आप गणेश जी की पूजा कीजिए, माता की पूजा कीजिए, फिर थोड़ा सा माता को भोग प्रसाद अर्पित कर दीजिए, उसमें लौंग इलायची ज़रूर डाल दीजिएगा, तो आपकी पूजा सार्थक हो जाएगी। छोटे रूप में भी माता बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाती हैं जब उनके भोग में लौंग इलायची होता है। अब यहाँ मौसमी फल अर्पित कर दीजिए। देखिए मौसमी फल तो हर कोई अर्पित कर ही सकता है, दो दो अर्पित कर दीजिए। यहाँ पे मैं सेब और केला अर्पित कर रही हूँ। सुहाग का सामान आपके ऊपर है, सुहाग का सामान प्रथम दिन भी अर्पित कर सकते हैं या फिर आखिरी दिन भी अर्पित कर सकते हैं। अष्टमी या नवमी को आप अर्पित कर सकते हैं। तो मैं आपको पांच चीज़ें दिखा रही हूँ। यहाँ पांच चीज़ें, चूड़ी, बिंदी और मेहंदी और नेल पेंट है इसमें और सिंदूर है, तो काजल भी। तो ये सभी चीज़ें माता को हम अर्पित कर देंगे। यहाँ पर दक्षिणा अर्पित कर दीजिए, जिससे कि अगर आपकी पूजा में कोई भी कमी रह जाती है तो दक्षिणा उसको पूरी कर देती है। तो बाद में आप पूजा के उनको जो दक्षिणा है वो किसी भी पंडित को या ब्राह्मण को दे दीजिएगा। अब हमने ग्राउंड देवता को जी को भी पूज लेंगे, चारों तरफ इत्र हम लगा देंगे, सुगंधित वातावरण कर देंगे, थोड़ी सी धूप अर्पित करेंगे और आप यहाँ कपूर की आरती कर लीजिएगा। कपूर की आरती करने से हमारी जो पूजा है वो संपूर्ण हो जाती है। अगर आप हवन भी नहीं कर पा रहे तो आप बस कपूर की आरती कर लीजिए, उसमें थोड़ी सी लौंग इलायची डाल दीजिए तो आपका जो हवन है वो छोटे रूप में हो जाता है। तो इस तरीके से आपको करना है। आपको सरल और संपूर्ण पूरी अगर पूजा देखना है तो वो भी मेरे चैनल पर डली हुई है, मैंने कल या परसों ही डाली है। आप सभी ने उसको बहुत पसंद किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी के सपोर्ट से मैं यहाँ तक पहुँची हूँ, तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम यहाँ पर कपूर की आरती कर लेंगे। थोड़ी सी हमारी जो प्लेट है उसमें थोड़े से अक्षत और पुष्प रखेंगे और कपूर डालकर हम आरती कर लेंगे। तो जय माँ अम्बे गौरी वाली आप आरती कर सकते हैं। आरती का आरती संग्रह में आपको मिल जाएगी, या फिर आप कहीं नहीं मिले तो गूगल पे सर्च कर लीजिए, तो वहाँ तो सभी मिल जाती हैं आरतियाँ। तो यहाँ पर हम आरती गा लेंगे। अगर थोड़ा सा समय हुआ तो आप दुर्गा चालीसा का पाठ ज़रूर कीजिए, आपकी पूजा सफल हो जाएगी अगर आप पाठ करते हैं तो। अगर ज़्यादा समय है तो सप्तशती का पाठ भी कर सकते हैं। अब हम अपनी पूरी समस्त पूजा का आचमन कर देंगे। आरती माता को देने के बाद आप खुद भी ले लीजिए और पूरे परिवार को आरती दीजिए। यहाँ ताली बजाते हुए हम माता की जो पूजा है उसको समापन करेंगे, संपन्न करेंगे और अपने जिस आप आसन पर बैठे हैं वहाँ पर जर ज़रूर छोड़ दीजिएगा और आंखों से लगा लीजिएगा। तो यहाँ कपूर की आरती जो हमने की थी आचमन करने के बाद इसमें लौंग इलायची और थोड़ा सा मीठा हम डाल देंगे, तो हमारे जो थोड़ा सा छोटे रूप में हवन करना था वो हो जाएगा। इसके बाद भी हम पानी से एक बार और आचमन कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से पानी से तीन बार आचमन कर दीजिए तो हमारा हमारा छोटे रूप में हवन हो जाएगा। तो चलिए आज का ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, न्यू हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। आप सभी को चैत्र नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माता रानी आप सब पर, हम सब पर अपनी कृपा दृष्टि सदैव बनाए रखें।
और माता के पास थोड़ा सा जल ज़रूर रखिएगा उनको पीने के लिए। तो यहाँ हमारे छोटे रूप में चैत्र नवरात्रि की पूजा हो गई है। तो इस विधि से भी आप पूजन करके देखिए, आपको ज़रूर लाभ प्राप्त होगा, माता का आशीर्वाद प्राप्त होगा। आप सभी को चैत्र नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय माता दी, माता रानी आप सब पर, हम सब पर अपनी कृपा दृष्टि सदैव ऐसे ही बनाए रखें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।